दुनिया भर में भगवान स्ट्रिक्रिष्ण का संदेश फैलाने वाली अंतराश्टिस्वन्स था इस कौन ने दुनिया की सबसे बड़ी भगवत गेता तैयार कर लिया 800 किलो वजन वाली इस किताब का एक पेस पलटने के लिए चाट-चाट लोगों की दर्वत पड़ती है आखिर और क्या-क्या खास है इस किताब में आईए आपको इसकी दूसरी भूबियों से रूब रूब करवाते हैं पहले दुनिया की सबसे उची मूर्ती स्टैचू अफ यूनिटी फिर दुनिया का सबसे लंबा बॉगी बिल ब्रिज फिर सबसे उचा चेनाव रेलवे ब्रिज और अब दुनिया की सबसे बड़ी किताब भगवत गीता 15 फरवरी को हिंदुस्तान के नाम एक और की रतिमान हो जाएगा जब प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी दुनिया की सबसे बड़ी किताब भगवत गीता का लोकारपन करेंगे तो आईए जानते हैं दुनिया की सबसे बड़ी किताब भगवत गीता किन माइनों में खास है 800 किलो वजनी दुनिया के सबसे बड़ी किताब भगवत गीता का वजन 800 किलो है इसमें कुल 670 पेज है यह इतनी भारी है कि इसके एक पेज को पलटने के लिए चार लोगों की जरूरत पड़ती है लंबाई और चोड़ाई इस भगवत गीता की लंबाई 12 फिट और चोड़ाई 9 फिट है यानि लंबाई के मामले में इसके उचाई दो आदमियों के उचाई से भी जादा है इसे बनाने में 30 साल का समय लगा है सोने चांदी और प्लैटिनम के पेज इसे तयार करने के लिए सिंथैटिक कागज, सोना, चांदी और प्लैटिनम जैसी धादूं का भी इस्तेमाल हुआ है इसके पन्नों को जोड़ने के लिए जापानी बाइंडिंग तकनीक का इस्तेमाल किया गया है लागत इस किताब को स्कॉन इटली ने बनाया है इसकॉन के सभी केंद्रों से राशी जमा कर इसे बनाया गया है इसके निर्मान में लगभग डेड़ करोर रुपे का खर्चाया है कवर पेज दुनिया की सबसे बड़ी भगवग गीता के कवर पेज को बनाने के लिए सेटेलाइट के निर्मान में इस्तमाल होने वाली कारबन फाइवर का इस्तमाल किया गया है लो कारबन के बाद दिल्ली में रखी जाएगी इसके स्वरूप और योजना में स्कॉन के कर्मचारियों ने साधिया जबकि मुदरन और निर्मान का जिम्मा मिलान के विशिशग्यों ने सम्हाला पहली बार इसे इटली में 12 नमंबर को प्रदर्शित किया गया लोकारपन के बाद इस भगवत गीता को दिल्ली के स्कॉन में रखा जाएगा इसे रखने के लिए 2 टन का हाइड्रॉलिक स्टैंड बनाया जाएगा आपको बता दे दुनिया के सबसे बड़ी भगवत गीता का लोकारपन प्रधान मंत्री मोधी 15 फरवरी को करेंगे जिसके बाद इसे दिल्ली के स्कॉन टेंपल में जनता देख सकती है कबर अपडेट की रिपोर्ट